ऐसी और अमेजिंग वीडियो के लिए मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें और नोटिफिकेशन बेल जुरूर प्रेस करिएगा ताकि कोई वीडियो मिस्स ना होपा है हाई आप सबसों आज का वीडियो होने वाला है एक अन्बॉक्सिंग अभी रिसेंटली आपने नाइका वगर आपे ओफर देखा होगा कि जो मारा ट्रेसेमे का शांपू है उसके साथ एक पहले स्ट्रेटनर फ्री आता था और काफी कूल था अच्छी तरह से काम करता था और ट्रेवल फ्रेंडली था स्मॉल था तो पाउच में आ जाता था और इसका साइज क्या है वह हम सब इस वीडियो में देखेंगे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बड़ उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नही है और इसके अंदर आप देख सकते हैं यहीं से दोनों प्रड़क्स वीजिबल हो रहे हैं अब हम इसे खोल के देखते हैं और सबसे पहले मैं दिखाऊंगी आपको शाम्पू सो जैसे आपने ट्रेसे में का शाम्पू देखा होगा रेड क्लर की बॉटल में आता है और वि लिखा गया है फ्री टू इन वन है श्ट्रेटन में इन चाइना और इंपोर्टेर और मार्टेट बाए वेस्ट मुंबई की कोई कंपनी है जो इसको सप्लाइ करती है मर्प इस पर दी नहीं गई है क्योंकि यह फ्री प्रोड़क्त है अगर ब्रैंड का नाम इसमें देखे प्रोड़क्त को उसके साथ इसमें एक लीफलेट है कि आपको प्रोड़क्त को कैसे यूज करना ऩो यह था हूंक है बहुत ही मिनी जाब लग यह था पिछे झसे आपका स्ट्रेटन डहींड कर गया है याथ भीजित कर तो आपका लग करेंगी तो आपका सेंगे साइद में प्लेट दिया गया है वो ओपन होगा बट एक चीज मुझे थोड़ी खटक रही थी वो थी ये कि इसका जो कॉर्ड था वो स्वाइवल कॉर्ड वो 360 डिगरी नहीं था तो हो सकता है स्ट्रेटनिंग या कर्लिंग करते हैं यह आपका थोड़ा अठके आपका जो अब मैं आपको शो करने वाली हूँ करके सबसे पहले जो नॉर्मल जैसे जो इजी करल होते हैं वह मैं आपको करके शो कर रही हूँ अगर temperature की बात करें तो इसका काफी अच्छा temperature है काफी जल्दी heat up हो जाता है और मुझे curls करने में कोई problem नहीं आई बट एक rod की जो इसका cord है उसकी थोड़ी दिक्कत लगी थी वो बार-बार अटक रहा था और यह हो गई है हमारे easy curl और अब मैं दूसरे तरीके की curl करूँगी जो हम tonk के through करते हैं और मैंने अपने hairs को लेके इसके around wrap कर दिया है और अब मैं उनको धीला छोड़ दूँगी तो यह आप देख सकते हैं थोड़ी wavy curls हो गई है हमारे अब मैं आगे की अपने flicks को लूँगी और सिर्फ इनको curl करके दिखाऊंगी और यह थोड़ी हो जाएंगे tight curls तो मैं थोड़ी दिर के इसको अपना पकड़ के रखूँगी और उसके बाद अपने बालो को छोड़ दूँगी और थोड़ी दे जब तक थंड़ा नहीं होता उनको पकड़ के रखूँगी और उसके बाद में उनको free शोड़ दूँगी तो आप देख सकते हैं हलका सा tight curls आ गए हैं तो curling के लिए काफी अच्छी rod है अब हम straighten करके देखेंगे तो मैं इसका lock open करूँगी जिससे जो straighten machine है वो हम use कर पाएंगे और अब मैं अपने बालो को straight करूँगी और बहुत ही धीरे धीरे अपने बालो को नीचे की तरफ लिखी चूँगी ताकि जो मेरी straighten machine है easily अच्छे तरीके से मेरे बालो को straight कर पाए अब जो straighten machine है जो उसका mouth open होता है वो थोड़ा कम होता है थोड़ी problem आ सकती है इस चीज को लेके पर आप देख सकते हैं एक बार में ही इसने मेरे बालो को किती अच्छी तरह से straight कर दिया है अब दुबारा उस पर एक बार प्रेस करूँगी और यह आप देख सकते हैं यह हमारी straighten machine का effect तो machine जो straightener है वो काफी अच्छा है आप इसको ज़रूर बाई कर सकते हैं वर्थ है अगर आप जिस चैंपू को बाई करते हैं separately तो आपको discounted price में मिल जाएगा अगर आप इसको जो शैंपू का एडिशन आया है फ्री straightener के साथ वो अगर MRP पे अगर आप उसको बाई करते हो तो शैंपू के साथ यह straightener फ्री मिलेगा अगर आपको वीडियो यूसफुल लगा हो तो इस वीडियो को like and share जरू करेगा चैनल को subscribe करेगा मिलेंगे निक अमेजिंग वीडियो में तब तक you all take care बबाई